कि राज्य सिक्षासोद एवं परसिक्षन परश्यद बिहार पटना में आपका स्वागत है हम लोग स्ट्वेंट अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का स्टेडि कर रहे हैं पिछले कई क्लासों से हम लोग जो है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में डिफरेंट इफरेंट उनके तथ्यों के बारे में हम जानकारी मालूम कर चुके हैं कि यहां पिछले क्लास में हम लोग सम ओफ अनच टर्म ऑफ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में जानकारी हासिल किया उसका सुत्र होता है आज के क्लास में कुछ important बात हम लोग पढ़ेंगे important result पढ़ेंगे जिसे आप मेंस में apply करेंगे और साथ में सम से भी related कई महतपुर्ण बाते आते हैं ratio के खास करके जब दो arithmetic progression का ratio given हो या same arithmetic progression का ratio गर given हो तब उसमें number of terms का ratio कैसे find करते हैं इस पर प्रस्टन जो है आपका ncrt में भी है और साथ में आपका मेंस में भी पूछा हुआ questions है तो देखते हैं कि क्या और भी important result हमारे पास में इससे निकल कर आते हैं हम आपको यह बता चुके हैं कि a1, a2, a3 इस प्रकार से a4, s1, an यह हमारे पास में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है और इन एपी तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जनरल टर्म के पहले या जिस दिन हम डिफनेशन का चर्चा किये थे उस परिभासा के कॉंसेप्ट में ही हम आपको बताए कि कॉमन डिफरेंस क्या होता है वहां से एक इसके डिफनेशन से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के डिफनेशन से यह कराता है कि किसी भी टर्म को उसके जसे प्रिफिसिविंग टर्म का डिफरेंस निकाला दा इंगर लोत दिफरेंस थ्रू आओं जाता है तब आइसी स्तीति में उस अनुक्रम को उससद इस सिक्वेंस को घ्र सकते हैं third term minus आप इसे second term लिख सकते हैं या fourth term minus third term लिख सकते हैं या as one nth term minus nn minus one लिख सकते हैं nth term में n minus one नमा term को minus करेंगे तो ये important है कि d is equal to an minus an minus one जैसा आप जानते हैं कि हाँ यन जो है वो नेचुवल नंबर है यन किस से बिलाउंग करता नेचुवल नंबर से बिलाउंग करता और जब नेचुवल नंबर होगा तो यह नंबर आफ टर्म भी हमारे पास में number of term की बात करेंगे तो वो 1 से शुरू होगा natural number होगा तो first term, second term, third term, as one चलेंगे तो यहाँ जो यह formula stable हुआ है d equal to an minus an minus 1 तो इसमें at least तो इसे 1 होना पड़ेगा और 1 होने के लिए यहाँ जो यन का जो value है वो value कहां से सुरू करना होगा, two से करना होगा क्योंकि one रखते हैं तो इसमें one one रखेंगे अगर यहाँ यन equals to one put करते हैं तो यह result अमारे पास में a one हो जाएगा और a one minus a one तो कहने का अर्थ है कि a naught हो जाएगा मतलब यह zero हो जाएगा आपका जो sequence and series में possible नहीं है इसका अर्थ है कि natural number तो है लेकिन यहाँ जो यन का जो value है वो क्या होगा? greater than and equal to two होगा greater than and equal to two होगा इस condition पर यह formula applicable होगा जब आप two लेंगे तो a two हो जाएगा और minus a two minus one means a two minus a one हो जाएगा तब यह first term में आएगा अब साथ में यह भी बात आपको याद रखना है कि कहीं हमें sum given है मतलब sn given है और number of term निकालना है तो यहाँ second में आप कह सकते हैं कि number of term को आप an ले लीजिए an से represent करते है मतलब an equals to आप sn minus sn minus one यूज़ कर सकते है sn minus sn minus one यूज़ कर सकते है अब ऐसा क्यों use करेंगे इसके बारे में आप सूचिए तो sn का means होता है a1 प्लस a2 प्लस a3 प्लस s1 an minus one प्लस an ऐसा होता है और जब sn minus one कहेंगे तो a1 प्लस a2 प्लस a3 प्लस s1 प्लस an minus one तक होगा अब दोनों का अगर डिफ्रेंस कर दें मतलब माइनस कर दें तो यह चिन माइनस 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 रिजल्ट क्या होगा प्लस माइनस कैंसील यहां भी प्लस माइनस कैंसील प्लस माइनस कैंसील प्लस माइनस कैंसील यहां अमारे पास में हो गया SN minus SN minus 1 is called to RHS में AN बच गया मतलब यहां formula निकल के आया Nth term is called to SN minus SN minus 1 यह second important result है जब भी आपके पास में यन term का some question के अंदर में दिया हुआ रहे मनें प्रस्ण में दिया हुआ रहेगा कि यन term का sum इतना है और तब आप से पूछा जाएगा कि आप arithmetic progression को बताएं तो अहां आपको Nth term find करना पड़ेगा और उसके लिए important formula है ध्यान देने की बात है कि यहां भी जो यन का जो value होगा वो greater than and equals to 2 और यन natural number होगा मतलब कहने का अरत है कि 2 लेंगे, 3 लेंगे, 4 लेंगे 5 लेंगे, 6 लेंगे, 7 लेंगे 8 लेंगे, लेकिन यन is equal to 1 नहीं लेंगे क्योंकि 1 लेंगे तो हाँ yes 1 हो जाएगा बने एक term का जोड़ और yes 0 का बताब 0 term का जोड़ जब number of terms ही नहीं है तो अनुक्रम की बात कहां आ गया आपके पास में कोई term ही नहीं लिखे तो अनुक्रम और sequence बनने की बात नहीं आया जब sequence नहीं होगा तो progression exist नहीं करेगा जब progression नहीं होगा तो types of progression नहीं होगा तो कहने का आरत है कि इस condition पर आप ध्यान देंगे क्योंकि आपके पास में advanced mathematics में इस condition पर particular question दे चुका है तो यह n greater than any question to 2 होगा अब an तो हमारे पास में find हो गया अब इस दोनों formula को अगर combine कर दे तो एक नया भी formula एक नया result भी हमें प्राप्त हो जाएगा कैसे प्राप्त होगा देखते हैं हम number third की बात करते हैं number third की बात करते हैं an हमारे पास में निकल चुका है क्या निकला यह निस कर टू sn minus sn minus 1 अगर an minus 1 कर देते तो यह हो जाता sn minus 1 और minus sn minus 2 अब d इसकल टू निकालने जा रहे हैं तो d इसकल टू an minus an minus 2 हो गया अब देखते हैं sorry an minus 1 हो गया अब यहाँ an का value यहाँ replace करेंगे तो sn minus sn minus 1 minus और an minus 1 सकल 2 हो गया sn minus 1 minus sn minus 2 तो sn minus sn minus 1 minus sn minus 1 और minus minus plus sn minus 2 result हो गया sn minus 2 sn minus 1 और plus sn minus 2 अब देखान देना है कि यहाँ last में yen minus 2 है तो इसका अर्थ है कि जब yen equals to 2 लेंगे तो यहाँ result हमाले पास में क्या हो जाएगा 2 minus 2 yes 0 फिर exist नहीं करेगा इसका अर्थ है कि yen का जो value है वो हमें greater than and equals to 3 रखना पड़ेगा इस question इस theories के लिए yen का जो value होगा वो greater than and equals to 3 होगा जबकि yen हमारे पास में natural number है मैंने 3 से बड़ा natural number 3 और 3 से बड़ा natural number की बात कर रहा है तो हमारे पास यहाँ जो third result आया d is equal to sn minus 2 sn minus 1 और plus sn minus 2 और result में yen greater than equals to 3 इस प्रकार से अस्टुएंट आप इसे देख कर condition निकालने की भी छमता आप में होनी चाहिए कि आप जिस natural number का प्रियोग कर रहे हैं वा natural number कहां से शुरू होगा किस data से शुरू होगा इसका मतलब है कि आपका जो question जो means का पुछा जाएगा से ना शुरू होकर 2 से शुरू हो सकता है वह आपका 3 से शुरू हो सकता है या 5 से शुरू हो सकता है तो यह condition देखना पड़ेगा और यह तब आप पूरा का पूरा finally predict करेंगे कि हमारे पास में यन कहां से होगा तो यह तीन important result हमारे पास में हाया D is equal to A N minus A N minus 1 और A N equals to S N minus S N minus 1 third हम निकाले हैं D is equal to S N minus 2 S N minus 1 plus S N N minus 2 यह condition N greater than equals to 3 इस प्रकार से और भी data हम change कर सकते है अब एक बहुत है important result है तो result जो student हमारे पास में है number 1 D is equal to A N minus A N minus 1 N greater than equals to 2 first second हमारे पास find हुआ A N is equal to S N minus S N minus 1 N greater than equals to 2 third find हुआ D is equal to S N minus 2 S N minus 1 plus S N minus 2 N greater than equals to 3 अब number 4 करते हैं चलिए यहां रॉमन में लिखे हैं साइद वहां 1 2 3 4 जो भी data हो number 4 करते हैं number 4 data जो है किसी भी sequence का को आप arithmetic progression तब कहेंगे जबकि उसका sum sum की बात कर रहे हैं जबकि उसका sum A N square plus BN के form में हो बहुत important result आप जब NCRT के question को देखेंगे तो साइद आपका जो NCRT का question है उसका बारहमा number questions जो है इसी format का questions दिया हुआ है आप जब सम बनाएंगे मान लिया जाए कि डॉक्टर किसी सिना की किताब को अगर आप टच करते हैं तो सम का जो किसी सिक्वेंश का किसी सिक्वेंश को एपी तब कहेंगे या एपी कहेंगे यदि Nth term का योग A N square प्लस B N के रूप में form में हो B N के रूप में हो अर्थमेटिक सिक्वेंश को सॉरी सिक्वेंश को अर्थमेटिक प्रोग्रिशन तब कहेंगे जब की सम आफ Nth term is in a form of A N square प्लस B N एहां जो question है A और B एहां constant है और यन से free है ध्यान रखेंगे A और B एक स्वतंत्र पद है जो यन से free है independent है एहां A तथा B A तथा B यन से स्वतंत्र यन से स्वतंत्र constant term है या यन से स्वतंत्र है चलिए इतना ही लिखिए तो यहां दो important बात निकलेगा कि अगर यह है S N स्कल्टू आप लेते हैं A N स्क्वाइर प्लस B N और यह arithmetic progression है तो आपको यार रखना पड़ेगा कि इसका T N किस form में होगा और साथ में T N क्या होगा और इसका common difference क्या होगा देखते हैं करकर S N यह find हो गया यहां से S N माइनस 1 निकालेंगे तो S N माइनस 1 निकालेंगे तो A N माइनस 1 का whole square है B यहां square नहीं है student A N स्क्वाइर प्लस B N है N माइनस 1 मिंस A इसको solve भी कर सकते हैं यह N स्क्वाइर प्लस 1 माइनस 2 N A माइनस B के whole square पर solve कर लिया है यह B N माइनस B means A N square प्लस A माइनस 2 N A प्लस B N माइनस B यहां से Nth term हमारा find हो सकता है Nth term is called to अभी use किये है Nth term is called to S N माइनस S N माइनस 1 यहां U लगा दीजिए formula लगा दीजिए देखिया है अभी result निकाले और अभी use आ गया अभी हम लोग Nth term की बात किये कि अगर sum given हो यह N term का sum given हो तो Nth term कैसे निकालते हैं और अभी इसका आप प्रियोग कर रहे हैं तो यहां से हमारे पास S N जो है वो A N square plus B N है और S N minus 1 है A N square plus A minus 2 A N plus B N और minus B solve करते हैं देखिये क्या है result हमारे पास A N square plus B N minus A N square minus A minus minus plus 2 N A or minus B N or such में plus B यहां से A N square और A N square plus minus है cancel B N plus है और B N minus है cancel अब यह N हमारे पास में यह B A बच गया मतलब 2 N A minus A और plus B हो गया यहां से A को हम common ले लेते हैं A को common ले लेते हैं तो 2 N minus 1 into A और plus B इसका अर्थ है कि इसका N जो होगा वो क्या होगा 2 N minus 1 plus B होगा B होगा बतलब कि arithmetic progression का जो Nth term का जो sum होगा वो sum quadratic होगा और ऐसा quadratic होगा जिसका constant पद 0 होगा लेकिन अगर उसका Nth term निकालेंगे तो उसका Nth term जो होगा वो linear होगा वो linear के form में होगा या आपका लेकि linear expression होगा अब यहां से यह find होगे आमारे पास में A N अब दूसरी बात क्या करते हैं इसका D निकाल कर देखते हैं कि इसका D क्या होता है N minus 1 तो N के position पर N minus 1 रखे हैं तो 2 N minus 1 और minus 1 into A plus B तो यह हो गया 2 N minus 2 और minus 1 into A और plus B आ गया तो 2 N minus 3 into A और plus B अब D find करते हैं A N minus A N minus 1 को A N multiply भी कर सकते हैं तो इसको multiply करके लिखेंगे तो 2 N A minus A plus B है और इसको multiply करेंगे तो 2 N A minus 3 A और plus B है चलिए bracket को open करते हैं देखते हैं क्या आता है 2 N A plus minus A और यह आ गया plus B minus 2 N A और minus minus plus हो गया 3 A और minus B हो गया यह दोनों cancel हो गया B और B भी plus minus cancel हो गया result आ गया 2 A तो यह important बाते हैं यह आपको याद रखने की चीज़े हैं कि अगर किसी भी sequence का किसी भी sequence को arithmetic progression तब कहेंगे जबकि उसका एनथ टर्म जो है A N square plus B N के रूप में हो और result में यह याद रखना है कि इसका यनथमा टर्म जो है A N जो है इसका A N हमारे पास में जो निकल कर आएगा वो 2 N minus 1 into A plus B होगा और जो common difference निकल कर आएगा वो final में 2 A होगा यह याद रखना है और अगर यह आप याद रखते हैं तो question objective questions बहुत easily बन जाएंगे यह इसका sum तो Nth term यह और D यह और student एक महत पुर्ण बाते हैं कि अगर इसमें constant जोड दिया जाए तब ऐसी स्तिती में दूसरे पद के onward मने दूसरे पद के बाद arithmetic progression होगा मने पहले पद से वह arithmetic progression नहीं होगा यह आप five number result में आप इस बात को रख सकते हैं तो देखते हैं कि five number हमारे पास में क्या आता है तो five number में यह करें कि अगर किसी sequence का यन पदों का का योग a n square प्लस b n प्लस c के रूप में हो मतलब कि इस theories में दोनों को अगर compare करें तो यहां constant नहीं था a n square प्लस b n था जबकि इहां a n square प्लस b n प्लस c था constant ले लिए तो यह पूरा sequence मने पर्थम पद से यह arithmetic progression नहीं होगा दूसरे पद के बाद से या अब कहलें दूसरे पद के बाद दूसरा पद यह दूसरे पद के बाद यह arithmetic progression को सो करेगा तो हो तो यह दूसरा पद के बाद दूसरा पद से दूसरा पद से एपी को चलिए परदर्सित करेगा यह बात हैं हो गया और इसमें भी आप कर सकते हैं इसको भी आप proof कर सकते हैं आपके पास में SN जो है AN square प्लस BN प्लस C है यहां से फिर SN minus 1 A N minus 1 का whole square और A B N minus 1 और प्लस C फाइनल रिजल्ट हो गया A N square plus 1 minus 2 N plus B N minus B plus C तो A N square plus A minus 2 A N plus B N minus B or plus C अब A N निकालेंगे SN minus SN minus 1 A N find कर रहे हैं तो हमारे पास में A N हो गया A N square plus B N plus C और minus करेंगे यहां से अस्ट्वेंट हम लोग तो result हो जाएगा A N square plus A A minus 2 A N plus B N minus B plus C तो A N square A N square आगे plus B N plus C minus A N square minus A minus minus plus 2 A N 2 A N minus B N minus B N plus B minus C A N square cancel उसके बाद B N भी cancel और C भी cancel बाद बादील दो गजा बादील चलिये A N find हो जाता है यहां देख रहे हैं हैं यह दोनों में common ले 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 लेते हैं तो 2 N minus 1 into A और प्लस B यह हमारा find हो गया an is equal to, अब an find हो गया, यहां से हम लोग sn निकालेंगे, sorry an minus 1 निकालेंगे, तो यह फिर हमारा हो गया 2, n minus 1 minus 1 into a plus b, तो 2 n minus 3 into a or plus b. यह 2 a, n a minus 3 a or plus b, तो finally d is equal to use करेंगे, तो an minus an minus 1, तो result हो गया an is equal to 2 n a minus a plus b, और उसमें minus करेंगे, 2 n a plus 3 a minus b का, यह b और b cancel, यह और यह भी cancel, फाइनल रिजल्ट हमारे पास में, d is equal to 2 a आ गया, d a is equal to 2 a आ गया, लेकिन यहां जो आया result, वहां यहन का जो value होगा, वो greater than equals to 2 होगा, देखिए इसी सर्थ की बात हम कर रहे थे आपसे, यहां जो यहन होगा, वो greater than equals to 2 होगा, तो क्या one पर कौन सा सर्थे follow करेगा, यह देखना पड़ेगा, मतलब यहां से तो हम कह सकते हैं, कि second term, इसका मतलब कि 2 greater than equals to 0, यहन ग्रेटर than equals to 2 का मतलब है, कि आप first term को छोड़ दीजिए, यहां से शुरू कर रहे हैं, a2, a3, a4, यहां से, as on an की बात कर रहे हैं, तो यहां 3-2, 3-2, aP है, यहां से तो आही गया कि constant है, 2a है, 2a final आ गया, लेकिन हम यह अब चेक करेंगे, कि क्या यहां से 2-a जो हमारे पास में है, 2-a क्या वो aP को सो करेगा, तो उसके लिए student क्या करते हैं, कि हम जो हमारे पास में result आया है, उस result को लिख लेते हैं, या result तो हमारे पास में लगवा गई है, an is called to इतना और d is called to इतना, तो आगे देखते हैं कि क्या करेंगे हम, तो यह result हमारे पास में अभी आ चुका है, d is called to 2a, मतलब यहां second term से सुरू करेंगे, मनें a3 माइनस a2, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, a4 माइनस a3, a5 माइनस a4, as one, an माइनस an माइनस one, यह result हमारे पास में 2a आ चुका है, चलिए, अब हम क्या करते हैं, कि a2 माइनस a1 करते हैं, अब a2 को हम लिख सकते हैं, student, yes 2 माइनस s1, yes 2 माइनस s1, और माइनस a1 एक ही term है, तो इसे भी yes 1 लिख सकते हैं, तो yes 2 माइनस 2 yes 1 हो गया, अब yes 2 दो term रख रहे हैं, तो हमारे पास में यह sequence है, यहाँ यह एक्वस टू रख दें, तो a into 2 square, plus b into 2, plus c, चलिए, माइनस, 1 रखना है, तो 2 into yes 1, a into 1 square, माइनस प्लस है, b into 1, और प्लस c, देखते हैं, साल्व करके, यहाँ आगया, 4 a, प्लस 2 b, प्लस c, माइनस 2 a, माइनस b, और माइनस c, यह कैंसिल, यह हमारे पास में आगया, 2 a, और b को माइनस करेंगे, तो प्लस आगया b, मतलब यहाँ, रिजल्ट आगया, कि a2 माइनस a1, इस नौट इक्वल टू, a3 माइनस a2, इसका अर्थ है, कि यहाँ से तो साला, आपका common difference नहीं था, लेकिन जब फर्स्ट, second term minus first term किये, तो आपका third term minus second term के बरावर नहीं आया, इससे यह सावित होता है, कि पर्थम पद से, पर्थम पद से, arithmetic progression को follow नहीं करेगा, कहां से करेगा, दूतिये पद से करेगा, तो जैसे ही आप देखिए, कि a n square प्लस b n है, s n equal to, तो आपका दीजिए कि सरी यह a p में होगा, clear, और यह भी याद रखिए कि इसका a n term जो है, 2 n minus 1, into plus b होगा, और इसका common difference 2 a होगा, एक दम याद रखना है, लेकिन जैसे ही question आपके पास में मिले, कि s n equal to a n square, plus b n plus c है, तुरंट आप देखिए, इस c को constant को देखिए, जैसे ही constant नजर आ जाए, आप कहेंगे कि पर्थम पद से, arithmetic progression को follow नहीं करेगा, यह कहां से होगा, second term से, वो a p में होगा, second term onward, second term onward की बात कर रहे हैं, कि second term से onward जो है, वो arithmetic progression को away करेगा, यह सम से related बहुत ही important बाते हैं, अब सम से related एक और महत्पुर्ण बाते होती है, कि दो different अगर arithmetic progression का sum का ratio दिया हुआ हो, तो उसके term का ratio कैसे निकालेंगे, दो एक ही arithmetic progression का different पदों का अगर sum का ratio दिया हुआ हो, तब number of term का आप different term का ratio कैसे find करेंगे, यह दोनों प्रस ननिवारे हैं, और दोनों को हम theories के रूप में बना कर रखेंगे, ताकि आप objective questions को easily बना सके, आज का जो class है, यहां हम समाप्त करते हैं, अगले class में ratio से related जो हमारा होगा, और अगर समय बचता है, तो हम problem को सुरू करेंगे, आज का जो class से हम समाप्त करते हैं, धन्यवाद,